हाय, नमस्कार। संपूर्ण संपूर्ण अध्यापक अभी कर्मचारी हमारे IFMS में सैलरी स्लिप निकालने का इशू बहुत आ रहा है। अक्सर लोग मुझसे पूछ भी रहे हैं और अक्सर लोग मुझे फ़ोन भी कर रहे हैं। तो इसी बारे में मैं आपको एक छोटा सा फिर एक वीडियो बनाया है और इसमें आने वाली जो प्रॉब्लम है उस पर एक वीडियो बना रहा हूँ। तो IFMS में सैलरी स्लिप हमें जो सरकार ने ये सुविधा दी है, सभी कर्मचारियों को लगभग ये सुविधा दी है कि इस, इसके ज़रिए हम कहीं पर से भी, कहीं पर भी अपनी सैलरी स्लिप निकाल सकते हैं। अगर अपनी सैलरी स्लिप निकालने के बाद हमें बैंक में कहीं पे लगानी है, कहीं पे आ, सरकारी कार्यों में कहीं पे लगानी है, तो हम अपने डीडीओ से उसको प्रमाणित करें, वरना अपनी सैलरी स्लिप हम कहीं पर भी, कहीं किसी भी तरीके से हम किसी किसी भी तरीके से नहीं कहूँगा, मतलब मैं एक ही तरीके से कहीं पर भी हम उसको प्राप्त कर सकते हैं। चाहे हम मोबाइल से देखें, चाहे हम कंप्यूटर का इस्तेमाल करें, तो दोनों ही तरीके से हम अपनी सैलरी स्लिप निकाल सकते हैं। अब इशू इसमें आ रहे हैं कि आपका पासवर्ड भूल जाना, इशू ये आ रहा है कि आपके पासवर्ड का अभी जो आपने पुराने समय में बनाया है अभी उसका वर्क ना करना, उसको कैसे बदला जाए, कहाँ पर बदला जाए और कैसे नई ओटीपी प्राप्त करके एक नया पासवर्ड लॉगिन बनाया जाए। तो ये सभी हम लोग अध्यापक हैं, हम लोगों को अपडेट रहना चाहिए कि हमारी IFMS में कैसे हम अपनी सैलरी स्लिप निकाल सकते हैं, कैसे हम अपने बिल्स देख सकते हैं, कैसे हम अपने सारे जीपीएफ के से रिलेटेड इशू भी जो आ रहे हैं उनको हम देख सकते हैं, क्या हमारा इनकम टैक्स इस वर्ष कट रहा है वो भी हम देख सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों को देखने के लिए एक अध्यापक को ज़रूरी है कि हम ये निकालना सीखें और अपडेट रहना उसके ज़रिए हमें सीखना सीखना पड़ेगा, ताकि हम इससे रिलेटेड कोई भी इशू हमारी कार्य प्रगति पे ना आए। तो आइए इस चीज़ को जानने के लिए मैं ले चलूँगा आपको अपने सिस्टम पर।
अपना ब्राउज़र हम जब खोलते हैं, ब्राउज़र को खोलने के पश्चात हम इसमें लिखते हैं I F M S dot U K. अब इंटर करेंगे और जो पहला ऑप्शन आता है उसको हम, हम पहले ऑप्शन में अगर हम क्लिक करेंगे, IFMS की पूरी साइट हमारी खुल जाएगी। अब जहाँ पर आप मेरे कर्सर को देख रहे हैं उसमें फॉरगेट मैंने लगा रखा है, फॉरगेट अनलॉक लॉगिन पासवर्ड लिख रखा है हमने। इस ऑप्शन को हम दबाएंगे। इस ऑप्शन को दबाने के पश्चात हमने यहाँ पर अपना एम्प्लॉय कोड, एम्प्लॉय कोड को हम डालेंगे। ये एम्प्लॉय कोड हमें जो ट्रेजरी द्वारा हमें मिला होता है उस एम्प्लॉय कोड को हम डालेंगे। जैसे मेरा ये कोड है अड़तीस सौ बाईस जीरो चौवन, इसको मैंने ए, डाला। ये कोड आप सबको मिला होगा।
अब इस कोड में, इस कोड को हमने डालने के पश्चात हमारे ट्रेजरी में जो हमने मोबाइल नंबर एंटर किया है, दिया है, जो हमने ट्रेजरी में मोबाइल नंबर दिया है, जिससे हमें ट्रेजरी द्वारा मैसेज आता है, बैंक द्वारा नहीं, जिससे हमें ट्रेजरी द्वारा जो मैसेज आता है, उस मोबाइल नंबर को हमने यहाँ पर एंटर करना है। और जैसे हम, हमने हमने मोबाइल नंबर को इंटर करेंगे, इंटर करने के पश्चात हम जैसे ही मोबाइल नंबर हमने इंटर किया, उसको करने के बाद हम गेट ओटीपी में चले जाएंगे। ये गेट ओटीपी में जाने के पश्चात हमने यहाँ पर जो हमारे मोबाइल में हमारी ओटीपी आ जाएगी, उस ओटीपी को हम यहाँ पर भरें। जैसे इस ओटीपी को हमने यहाँ पर भर दिया, छः सात अंक की ये ओटीपी होती है, इस ओटीपी को आने के पश्चात हमने भर दिया और इसको भरने के पश्चात हम इसको, इसमें एक ऑप्शन नीचे से लिखा हुआ आता है वैलिडेट। इस ऑप्शन में जाकर हम, इस ऑप्शन में जाकर हम इसको बढ़ा देंगे और जैसे ही हम इसको बढ़ाते हैं तो ये हमारा नया पासवर्ड यहाँ पर बनाने को मिल दे देगा, your password re enter password, मतलब एक पासवर्ड जो आपने बनाना है उसी को दोबारा पासवर्ड बनाना है, ठीक है। और उसको हम चेंज पासवर्ड में कहते हैं। ये कर्म, ये ये दिक्कत उन कर्मचारियों के लिए भी आ रही होगी जिसने पुराना पासवर्ड बनाया उसके द्वारा लॉगिन नहीं हो पा रहा है। ये पासवर्ड में उन व्यक्ति के लिए वहाँ पर भी आप नया पासवर्ड बना लीजिए और जिन व्यक्ति नया पासवर्ड बना रहे हैं वो भी अपना चेंज पासवर्ड के द्वारा नया पासवर्ड बना लेंगे हमेशा। और यहाँ पर फिर हमने दोबारा से IFMS UK खोल देनी है और इस पासवर्ड को और लॉगिन को, लॉगिन में हमारा ट्रेजरी कोड और पासवर्ड हमने जैसे इंटर करेंगे वैसे ही ये सब कुछ खुलने लगेगा। जैसे अब जैसे मैंने ये इंटर किया, अपना पासवर्ड डाला, ये तो मेरे किस सिस्टम में मेरा पासवर्ड भी पड़ा हुआ है, तो जैसे ही हमने इसमें डाला तो यहाँ पर ये जी देख रहे होगे आप कैप्चा, ये मेरा कर्सर लगा रखा मैंने, इस कैप्चे को जैसे ही जैसा लिखा है वैसे ही जस्ट वैसे ही इसको हम भर देंगे, ठीक है। इसके बाद हम लॉगिन कर देंगे। अभी कुछ ना कुछ गलती हुई है तो या फिर सिस्टम से मेरा पूरा अच्छे से लॉग आउट नहीं हुआ है जिसके कारण ये नहीं खुल पा रहा है। दोबारा मैं इसको कोशिश करते हैं, इसको क्लोज करते हैं ना। तो फिर मैंने IFMS खोली और मैंने अपना लॉगिन डाला, पासवर्ड डाला। पासवर्ड इस सिस्टम को याद है इसलिए मुझे नहीं डाला है। कैप्चा फिर डाल रहा हूँ मैं आप लोगों के सामने, और ये जैसे ही कैप्चा जा रहा है, लॉगिन जा रहा है, तो ये पूरा खुल जा रहा है। अब इसमें रोल सिलेक्शन, इसमें दो ऑप्शन आते हैं। रोल सिलेक्शन देखिए खुल, इसमें मेरी तो ये पोस्ट, ये रोल सिलेक्शन इसलिए आ रहा है क्योंकि इसमें मेरे ये दो डी डी ओ स्तर पे भी जुड़ा हुआ है और एम्प्लॉय एम्प्लॉय भी है, तो मेरे आपके उसमें सिर्फ ये एम्प्लॉय लिखा हुआ आएगा, आप डी डी ओ स्तर पर नहीं आएगा आपके उसमें लिखा हुआ। तो इस एम्प्लॉय स्तर को मैंने प्रोसीड करनी है। जैसे मैं प्रोसीड करूँगा वैसे ही ये सारे ऑप्शन एम्प्लॉय वाले मुझको दे देगा। आप लोगों के पास अब यही ऑप्शन आएंगे।
जैसे मेरे आ गए हैं, अब वैसे ही ऑप्शन आप लोगों के पास आएंगे। अब इसमें रिपोर्ट्स में जाएंगे, पेरोल देख रही हैं आप, pay slip, GPF slip, NPS slip, annual salary statement, claim report ना। और अगर आपको पे स्लिप निकालनी है, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, एक बार मैं पे स्लिप निकालना सिखा देता हूँ आपको। पे स्लिप में मैंने क्लिक किया है, देखिए इसमें मंथ भरिए और अपना ईयर भरिए। जैसे ये मंथ है, अभी तो मैं जनवरी की निकाल रहा हूँ, 2021 ही हो गया, सबमिट कर दिया। हो सकता है ये मेरी पे स्लिप यहाँ पर ना दे, लेकिन ये पे स्लिप देना चाहिए इसको, फिर भी इसको चेक कर लेते हैं। जैसे ये पे स्लिप देगा तो ये पूरी मेरी सबमिट करने के पश्चात ही मेरी पे स्लिप दे देगा। इसका आप प्रिंट आउट निकाल लो, इसको आपको डी डी स्तर पर देना है, आपने आगे कुछ करना है तो ये अपना, अपना सब कुछ काम इससे कर सकते हैं। ठीक है, ये पूरी पे स्लिप मेरी खुल चुकी है, देखिए ना। अब रिपोर्ट्स में आइए, आप अपना एनुअल स्टेप निकालने, ऐसे जीपीएफ स्लिप निकालिए, ऐसे एनुअल स्टेटमेंट निकालना है, कोई क्लेम रिपोर्ट, ये आपने कोई जीपीएफ का कोई बिल है ना, जीपीएफ के बिल के लिए क्लेम की रिपोर्ट में आप देख सकते हैं, बिल स्टेटस देख सकते हैं, कौन सा बिल आपका कहाँ पर तक पहुँच चुका है ना, डीडीओ से पास हुआ नहीं हुआ है, अपने स्तर में कहाँ कहाँ ऑपरेटर से पास हुआ नहीं है, सुपरवाइजर से पास हुआ नहीं है। फिर लीव एप्लीकेशन, ये सीसीएल, अपने मेडिकल वाले, ये सारी चीज़ें आप अपने इस स्तर पर माई लीव एप्लीकेशन में देख सकते हैं। सपोर्ट, अगर आपको ऐसा कोई आपको ज़रूरत नहीं है, ये सपोर्ट में मेल देहरादून होती है, डाटा एंट्री में होती है। अब डाटा एंट्री में मैं जाते हैं, डाटा एंट्री में आपको S G S O P O मतलब हेल्थ कार्ड आपने अपने भरा है तो वो देख भरेंगे, माई क्लेम कोई आपको देखना है तो वो देखेंगे, इनकम टैक्स देखेंगे, इस वित्तीय वर्ष का आपका क्या इनकम टैक्स कट रहा है, एडवांस पैसा कितना कट रहा है, ठीक है, ये आपका एडवांस पैसा भी दिखाएगा कि एडवांस कितना काटेंगे हम लोग, एस जी एस आपका दिखाएगा कि कितना कट रहा है। ऐसे ही आपका फिर माई प्रोफाइल, माई प्रोफाइल में आएंगे, माई प्रोफाइल में अगर देखें हम जैसे क्लिक करेंगे तो इसमें हमारा एम्प्लॉय कोड, डेजिग्नेशन और department, state, address, email, PAN number, mobile number, user name, district सब दिखा रहा देखिए। अब इसमें बाय the way अगर इसको वैसे हमें ये अपना एम्प्लॉय कोड याद होना चाहिए। डेजिग्नेशन में हो सकता है प्रॉब्लम हो किसी व्यक्ति को, जैसे कि मैं असिस्टेंट टीचर हूँ तो उसने असिस्टेंट टीचर दिखाया है, किसी का ऐसा है हेड टीचर नहीं दिखा हुआ है तो वो हेड टीचर दिखा सकता है, लिखवा सकता है एप्लीकेशन लिखकर। जाइए डीडीओ स्तर पर एप्लीकेशन लिखिए, आपके हेड टीचर वो दिखा देगा। ठीक है, आप पैन नंबर हो, बहुत से टीचरों की यहाँ पर फीडिंग में पैन नंबर गलत है तो वो पैन नंबर दिखा सक सही करवा लीजिए। आधार नंबर, आधार नंबर भी आप अपना सही करवा सकते हैं। मोबाइल नंबर वो भी आप अपना इसमें सही करवा सकते हैं। मैं ये ये बताने का तात्पर्य, ये वीडियो बनाने का तात्पर्य मेरा इसलिए है कि कि बहुत से कर्मचारियों का ऐसा होता है कि उनका उनको बहुत सी चीज़ों की नॉलेज नहीं होती। अगर वो चीज़ें उनको देख ले अपनी चीज़ों को अपनी पहचान ले तो उन चीज़ों की नॉलेज उसको हो जाती है। और तीसरी चीज़ इसमें हम लोग अध्यापक हैं, कर्मचारी वर्ग हैं तो इस चीज़ को हम अपडेट रहना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है ताकि हम अपडेट रहकर इस कार्यक्रम को हम अपडेट रह, हम अपडेट रहेंगे तो हम उस नॉलेज को आगे शेयर कर सकते हैं, उस चीज़ को हम आगे बता सकते हैं ना। तो इसी चीज़ को हम अपडेट रहकर हमारा काम ही है, कर्तव्य है टीचर का, अध्यापक का कि वो अपडेट रहे और जो चीज़ उसको नहीं आती उसको भी सीखता है। तो हमारी, मेरा इस चीज़ को बताने का उद्देश्य ये है कि आप इस चीज़ को सीखें और अपने आप में अपडेट रहें ताकि आपको छोटी-छोटी चीज़ों का जो सामना करना पड़ता है वो ना करें। और इस चीज़ को अगर आपको इस चीज़ से मदद मिलती है, आ, मुझे तो ऐसा लगता है कि मदद मिलनी चाहिए, लेकिन फिर भी अगर इसको मदद मिलती है तो आप इस और टीचरों को हो सकता है आपको पता हो सारी चीज़ें, हो सकता है आपको नहीं पता हो। अगर आपको किसी को ऐसा लगता है कि इसको नहीं पता है तो उसको शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, ताकि ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको आगे भी आते रहें, आगे भी मिलते रहें और आप आ, उस वे में आगे बढ़।